आगामी पंद्रा नमबर को त्रिपूरी पोल्डिमा के अउसर पर तरसल के राज राजिश्वरी आश्रम शरब गाउ पर सोडी केलवद में भव्य महालक्षमी यग्य अनुष्ठान का आयूजन किया गया देवादी देव महादेव की असीम अनुकंपा टता आरियवत परिवार द्वार गुरू भहिरवानंद महाराज के आशिरवास से आश्रम के गुरूजी राजकुमार बसवार के माग्य दर्शन में भव्य महालक्षमी यग्य आयूजित किया गया है इस पवित्र आयोजन में 14 नमबर 2024 को श्री महालक्षमी कलश थापना दोपर 2 बजे यंत्र अभीशिक तथा शाम 5 बजे से 8 बजे भजन संध्या तथा 15 नमबर को सुबद 6 बजे से शाम 5 बजे तक महालक्षमी यग्य अनुष्ठान का आयोजन किया जाने वाला है इस भविय आयोजन में सादक पती पतनी को पिलेवस्त्र धारन करना अनिवार्य है तथा यग्य आयोजन हेतू 2 किलो शुद्ध गाय का गी लाना होगा यग्य में पंजन हेतू आश्रम पहुचकर या 888-930-986 इस क्रमांग पर आयोजन तथा राज-राजश्वरी आश्रम के संचालक श्री गुरुजी राज़कुमार बसवार से संपर करेत था तथा इस समय से पहले आश्रम पहुचकर इस यग्य अनुष्ठान का लाब लेनी का अनुरोद गुरुमादा दिप्ती बसवार ने किया है सावने चिनवारा मार्क पर स्थित श्री राज-राजश्वरी आश्रम सावनेर मुख्याले से आठ किलोमेटर दूर शरप गाउ पर सोड़ी स्थित इस आश्रम में 73 विशार यग्य खुंड, 64 यग्य पीट, 64 शक्ती भैरो योगीनी साथी नवगर स्थापित है तथा इस आश्रम में स्थित शिव मंदिर से स्थापि शियूलिंग से लगातार रिस्ता पवित्र जल इस स्थान की महानता दर्शाता है वही हरवर्ष अदचारे की तिसरे दिन तथा रामनौ में की तिसरे दिन मंदिर के द्वार बंद कर दरत्रेदुशी तथा अक्षेत रुतिया के दिन सुबह पाच बजे खोले जाते हैं इस अवसर पर मंदिर के गर्व गुरुष विलिंग से अद्रुश्य रूफ से निकलने माले पवित्रे जल से पुरी तरह से भर जाता है और इसमें सनानकर श्रधालो को अलग ही आभास होता है वही मंदिर के सारी पूजन प्रक्रिया चार धामों में स्थित बदे नाज जीव केदा नाज जी मंदिर की तरह से की जाती हैं वही आश्रमें देश विदेश से श्रधालो पहुच कर खुद को धन्यमान दर्शन लाब लेते हैं प्रणाम मैं गुरुमा दिप्ती राजकुमार बस्वार राज राजश्वरी आश्रम पर सोडी गाउं से आप सभी लोगों को निमंत्रित करना चाहती हूँ 15 नवेंबर 2024 को हमारे आश्रम में एक महालक्ष्मी का महायग्य का नुष्टान होने वाला है यहां नुष्टान महालक्ष्मी की कृपा और गुरुजी राजकुमार बस्वार के सानिध्य में हम पूरा करने वाले हैं तीन वर्ष पूर्व हमारे आश्रम में भव श्री अंतर की स्तापना की गई थी उस श्री अंतर की स्तापना के समय हमने महालक्ष्मी के महायग्यों के 16 अनुष्टान करने का प्रण लिया था और इन में से 2 अनुष्टान हम पूरे कर चुके हैं इस साल हमें महालक्ष्मी की क पर पास से तीसरे अनुष्टान को इस तीसरे महायग्य को करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है मेरी आप सभी लोगों से विनती है कि आप सभी लोग हमारे साथ इस महायग्य में सहमेले थो और इस भव्य महायग्य का आप सभी लोगों को अशिरवाद मिले महालक्ष्मी की क्रुपा आप लोगों को मिले और इस यग्य द्वारा आप सभी लोगों के जीवन में खुशाली और माता की माता की आशिर्वाद और क्रिपा की वर्शाव हो इसलिए आप सभी लोग इसमें निमंत्रित हैं यहां आते समय आप लोगों को पीले वस्त्रों को धारण करना है और हम सब के साथ मा लक्ष्मी की भक्ती में लीन होना है। धन्यवाद। महानुस सेवन के रिए समवाद आता की शोर ढूंडेले सावनेर।